हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Shyam Chauhan, आप देख रहे हैं SK car world और सामने अपने हैं Maruti Suzuki Alto K ten V X I variant है, top model, sorry V X I plus variant है, टॉप मॉडल। रेड कलर के अंदर क्या ही शानदार लगती है, बहुत ही प्यारी लगती है। आ, अपने india में तो बहुत से लोग वाइट, बहुत से क्या लगभग लोग जो है वाइट कलर को पसंद करते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो मुझे ये रेड कलर जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है और काफ़ी प्यारा मुझे दिख रहा है। अगर आप आ, वीडियो में आपको कैसा लग रहा है मुझे नहीं पता, लेकिन फ़िलहाल अगर आप आ, सामने से अगर देखोगे तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा, आपको आप पता चलेगा कि रेड कलर में जो ये Alto k10 है वो कैसी लगती है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले इसके डिज़ाइन लैंग्वेज से। देखो डिज़ाइन लैंग्वेज जो है इस Alto k10 की कंपनी ने जो है पूरी तरीके से चेंज कर दी है, ठीक है। चेंज करने का मतलब पूरी तरीके से न्यू जनरेशन ये जो Alto k10 है वो आ गई है। इसके अंदर आपको 800 सीसी का इंजन नहीं मिलता, बल्कि 1000 सीसी का इंजन अब मिलने लग गया है, जो कि B S six phase two के हिसाब से बनाया गया है। अब देखो इसकी जो फ्रंट ग्रिल की बात करते हैं, जो फ्रंट ग्रिल है वो पहले से बड़ी कर दी गई है, सिंगल कर दी गई है, और जो आपके वेंट्स वगैरह वो आपको यहीं पर मिल जाते हैं। नंबर प्लेट लगाने की जगह भी आपको यहीं पर ही मिल जाती है। इसके जस्ट ऊपर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा Maruti suzuki का लोगो, जो कि क्रोम के अंदर काफ़ी अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा डिज़ाइन लैंग्वेज आप यहाँ पर नीचे देख रहे हो, ये भी आपको वेंट्स वगैरह के लिए यहाँ पर डिज़ाइन दिया गया है। अब अगर बात करें हम इसके हेडलैम्प की, देखो हेडलैम्प की अगर बात करें तो ये काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से डिज़ाइन किया गया है, पहली बात। दूसरी बात, इसके अंदर आपको हेलोजन मिलता है, जो कि एक ही बल्ब मिलता है, और इस यही आपका हाई बीम और लो बीम दोनों का काम यही कर देता है। इसके पास ही आपको इसका इंडिकेटर मिलता है, जो कि वही भी आपको हेलोजन के अंदर ही आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख रहे हो ये डिज़ाइन जो है ना, आ, ये देखो ये जो डिज़ाइन है ना, ये आपको इसकी चारों तरफ जो है देखने को मिलता है और ये काफ़ी खूबसूरत भी लगता है। अब अगर देखो बात करें इसके साइड प्रोफाइल की, तो देखो साइड प्रोफाइल की बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ इसकी जो टायर टायर है उनके बारे में आपको बता देता हूँ। टायर जो है वो आपको इसके अंदर स्टील रिम जो आपको दी जाती है। एक्चुअली टॉप मॉडल में आपको स्टील रिम मिलती है, ना कि किसी प्रकार का कोई अलॉय व्हील वगैरह आपको इसके अंदर नहीं दिया जाता है। टायर साइज़ की अगर मैं बात करता हूँ तो टायर साइज़ जो है वो आपको इसके अंदर मिलता है आठ तेरह तेरह इंच के अंदर इसके, इसके अंदर आपको टायर जो है वो दिए जाते हैं। अब इसके अंदर देखो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सस्पेंशन ट्रेवल की, तो आपको अच्छा खासा मिल जाता है, एक्चुअली अच्छा खासा है। और अगर देखो कवरिंग की बात करूँ तो ये ऑब्वियसली देखो देखो मिड रेंज कार्स हैं, इसके अंदर आपको एंट्री सेगमेंट जो कार होती है इनके अंदर आपको कवरिंग वगैरह जो है वो थोड़ी कम ही मिलती है। फिर भी आपको इंजन प्रोटेक्शन के लिए जो है वहाँ पर यहाँ पर आप देख रहे हो थोड़ी प्रोटेक्शन जो है मिल जाती है। साइड इंडिकेटर की बात करते हैं तो साइड इंडिकेटर जो है वो आपको फेंडर पे ही मिल जाता है, ओ आर बी एम पर आपको नहीं मिलता। अब ओ आर बी एम की बात करें तो देखो है तो बहुत ब्यूटीफुल, बहुत ही ऐसे पतला सा ही दिया गया है, बहुत ही चंकी सा आपको इसके अंदर मिल जाता है और बहुत ब्यूटीफुल लगता है। मैट फिनिश के अंदर ये जो है आपको मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर किसी प्रकार का आपको इंडिकेटर जो है वो नहीं मिलता। अब देखो साइड प्रोफाइल में अगर दूसरी बात करते हैं तो हम इसके डोर हैंडल की बात कर लें। डोर हैंडल जो है बॉडी कलर के अंदर मिलते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर आपको इस टाइप के डोर हैंडल जो है, जो कि आप मारुति स्विफ्ट वगैरह में देखते हो उस टाइप के नहीं मिलते, वही ओल्ड जनरेशन टाइप आपको इसके अंदर जो डोर हैंडल है वो मिल जाते हैं। चाबी लगाने के लिए, लॉक अनलॉक करने के लिए कार को यहाँ पर जगह जो है वो मिल जाती है। उसके बाद करते हैं इसके थोड़े से पीछे अगर और बैक डोर की, तो उसमें भी आपको वही सेम चीज़ें जो है मिल जाती है। अब बैक टायर की अगर बात करें तो पीछे के टायर में आपको सस्पेंशन ट्रेवल जो है वो आपको इसके अंदर काफ़ी अच्छा खासा, आप देख रहे हो, काफ़ी अच्छा खासा जो है वो मिल जाता है, ठीक है। और वही बात जो नॉइज़ कैंसलेशन के लिए जो प्रोटेक्शन वगैरह दी जाती है वो आपको इसके अंदर किसी प्रकार की कोई नहीं मिलती है। टायर साइज़ की अगर बात करें तो वही आपको टायर साइज़ तेरह इंच का इसके अंदर मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके पीछे की प्रोफाइल की। तो देखो पीछे की प्रोफाइल की बात कुछ ऐसी है, जो डिज़ाइन लैंग्वेज है वो सबकी अपनी अपनी पर्सनल चॉइस है। मैं अपनी बताऊं तो मुझे ठीक ठाक लगा, अच्छा है, देखने में बुरा नहीं लगता है। और अगर हम इसकी टेल लैंप की अगर बात करें तो टेल लैंप जो है इसके अंदर आपको पूरा जो सेटअप जो है वो आपको हेलोजन के अंदर ही दिया जाता है। यहाँ पर आपको इसकी इंडिकेटर जीता है दिया जाता है, यहाँ पर इसका टेल लैंप जो है वो दिया जाता है, यहाँ पर इसकी जो बैक लाइट है वो दी जाती है, ठीक है। लेकिन ये रिफ्लेक्टर है, बैक लाइट एक्चुअली आपको इस तरफ मिलती है, जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये एक ही मिलती है। अल्टो के टेन का जो लोगो है वो यहाँ पर थ्री डी के अंदर आपको मिल जाता है। अब सुजुकी का लोगो यहाँ पे मिल जाता है। डिग्गी को खोलने के लिए यहाँ पर आप देख रहे हो चाबी जो है वो मिल जाती है। आ, दो पार्किंग सेंसर इसके अंदर दिए जाते हैं, चार पार्किंग सेंसर इसके अंदर नहीं दिए जाते हैं, जो कि एक यहाँ पर मिल रहा है और एक ही मिल रहा है आपको यहाँ पर। नंबर प्लेट लगाने के लिए यहाँ पर जगह है और एग्जॉस्ट जो है यहाँ पर आपको इसका जो है विजिबल रहता है, आपको दिखता रहता है। यहाँ पर इसका टोइंग हुक की जो है वो जगह दी जाती है। और अगर हम बात करें इसके पीछे किसी भी प्रकार के वाइपर, डिफोगर वो सब आपको इसके अंदर नहीं मिलता। हाई माउंट स्टॉप लैम्प जो है वो आपको इसके अंदर मिल जाता है। अब देखो बात करते हैं इसकी चाबी की। जो चाबी है वही जो मारुति सुजुकी की जो टिपिकल जो की आती है वही इसके अंदर आपको मिल जाती है। लॉक अनलॉक दो कीज इसके अंदर मिल जाते हैं, दो बटन इसके अंदर मिल जाते हैं। अब बूट को हम एक्सेस कैसे करेंगे? बूट को एक्सेस करने के लिए हमको यहाँ पर लगानी पड़ेगी चाबी, बूट, चाबी को घुमाया और ये हो गया बूट एक्सेस। अब देखो इसमें आपको कोई भी ऐसे दो जोर नहीं लगाना पड़ेगा, कोई दम नहीं लगाना पड़ेगा। बूट को जैसे आप खोलोगे अपने आप ये ऊपर हो जाता है। बूट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये छोटी सी जो कवरिंग दी जाती है, इससे क्या है कि बहुत ही अच्छी लगती है आपको। किसी भी प्रकार का कोई ओपनिंग भाग जो है, जो ओपनिंग एरिया वो नहीं मिलता, जिससे इसकी देखने में जो विजिबिलिटी है वो अच्छी हो जाती है, देखने में अच्छा लगता है, बेकार सा नहीं लगता। अब बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक पार्सल ट्रे मिल जाती है, जिसकी ड्यूरेबिलिटी की अगर बात करें तो मुझे अच्छी लगी। चीप मटेरियल का जो यूज़ है वो नहीं किया गया है। अब इसके बूट स्पेस की अगर बात करें तो 214 लीटर का आपको इसके अंदर बूट स्पेस जो है वो मिल जाता है। अच्छी तरीके से वेल्ड कवर मिलता है, किसी प्रकार की कोई ओपनिंग या किसी भी प्रकार की कोई ऐसी आपको ओपनिंग नहीं मिलती जो देखने में थोड़ा सा भी ऐसे भद्दा सा लगे या बुरा लगे। और अगर हम स्पेयर व्हील की बात करें तो स्पेयर व्हील है जो आपको इसके नीचे मिल जाता है। अब अगर हम कार को यहाँ से देख रहे हैं तो आपको जो हेडरेस्ट है वो आपको नज़र आ रहे होंगे। जो ये दो हेडरेस्ट है ये आपको काफ़ी बड़े मिलते हैं, लेकिन एडजस्टेबल नहीं मिलते। इसके पास जो जो पीछे के जो हेडरेस्ट है वो भी आपको सॉरी फिक्स्ड ही मिलते हैं, एडजस्टेबल नहीं मिलते। चलिए बूट को करते हैं बंद, ऑल्टो k10, और अब चलते हैं इसकी बैक सीट की तरफ। और सेकंड रो की अगर बात करें तो सेकंड रो को खोलने के लिए यहाँ पर आप देख रहे हो तो ये इसका डोर हैंडल है, इसको दबाइए। और अब बात कर लेते हैं इसके डोर ट्रिम की। देखो दो डोर ट्रिम की अगर बात करें ना तो डोर ट्रिम में कुछ खास ऐसा नहीं दिया गया है। सबसे पहले बात कर ले हैं मटीरियल की। देखो मटीरियल जो है वो मटीरियल सिलेक्शन जो है मुझे आ, अच्छा लगा। चीप क्वालिटी का मटीरियल सेक्शन मुझे नहीं लगा। और अगर हम बात करें किसी प्रकार की विंडो पावर विंडो की, तो पावर विंडो आपको पीछे की तरफ जो है नहीं मिलते। और इसके नीचे मिल जाता है हम यहाँ पर एक स्पीकर ग्रिल, फोर स्पीकर का इसके अंदर आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है। उसकी क्वालिटी कैसे वो हम बाद में बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल बात करते हैं सेकंड रो की। अब देखो सेकंड रो के थाई स्पॉट की अगर बात करूँ तो आप देख ही सकते हो थाई स्पॉट जो है वो इसमें मुझे अच्छा खासा मिल जाता है। दूसरी बात क्या है, ये सीट थोड़ी सी ऐसी उठी हुई है जिसकी वजह से आपको थाई स्पॉट में और जो हेल्प है वो मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके अंदर बैठकर स्पेस कैसा है, स्पेस मैनेजमेंट जो है सुजुकी वालों ने कैसा किया है। डोर को करते हैं बंद। अब देखो स्पेस मैनेजमेंट की बात है तो देखो लेग रूम जो है मुझे अच्छा खासा मिलता है, मैं पैर फैलाकर एक्चुअली बैठ सकता हूँ। नी रूम भी मुझे अच्छा खासा मिल जाता है, नी रूम में भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आई। अब बात करें अगर थाई स्पॉट की तो देखो थाई स्पॉट जो है मेरी हाइट के हिसाब से तो मुझे तो बढ़िया लगा, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है मुझे नहीं लगी। इस तरफ आपको ग्रिप हैंडल जो है दिया जाता है, फिक्स्ड है, किसी प्रकार की मूवमेंट इसके अंदर नहीं होती है। अब यहाँ से आप देख रहे हो अगर इसके रूफ को, तो रूफ के अंदर आपको किसी प्रकार की कोई जो लाइट है वो आपको नहीं मिलती। लाइट आपको मिलती है आगे, वो भी एक।
यहाँ पर आपको मिलता है एक वाटर होल्डर इस तरफ, और वाटर होल्डर जो आपको डोर्स के अंदर किसी प्रकार का देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर आप देख रहे हो ये इस तरफ भी आपको एक ग्रिप हैंडल जो है मिल जाता है। अगर मैं बात करूँ हेड रेस्ट की तो देखो, सॉरी हेडरूम की, तो हेडरूम काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। ऐसा नहीं है मेरे जैसे हाइट के जो भी बंदे होंगे उनको बैठने में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं इसके डैशबोर्ड की। देखो डैशबोर्ड मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। अब डैशबोर्ड आप यहाँ से देख सकते हो, जो कि काफ़ी प्राइस सेगमेंट और इस सेगमेंट के हिसाब से आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। बाकी बातें हम करते हैं आगे चलकर। अब बात कर लेते हैं फर्स्ट रो की, यानी कि ड्राइवर डोर की। ड्राइवर डोर को खोलने के लिए वही सिस्टम। अब ड्राइवर डोर की देखो ओपनिंग की अगर बात करें तो ओपनिंग काफ़ी अच्छी खासी और वाइड है, पहली बात। दूसरी बात, जो ड्राइवर डोर है वो काफ़ी बड़ा है, जिसकी वजह से इसकी ओपनिंग जो है ऑटोमेटिकली आपको काफ़ी वाइड नज़र आती है। अब डोर ट्रिम की अगर बात करें तो डोर ट्रिम में सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलता है जो इसके ओ आर बी एम है उनको एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर लीवर दिया जाता है, जो कि मैनुअल ही है। यहाँ पर आपको मिलता है इसका डोर हैंडल, जो कि गेट खोलने के लिए काम आता है। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस और दिया गया है और यहाँ पर आप हैंड को रेस्ट कर सकते हैं, हाथ रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर थोड़ी स्पेस और मिल जाती है। यहाँ पर एक वाटर होल्डर मिलता है और यहाँ पर मिलता है आपको इसका स्पीकर ग्रिल। मैंने आपको पहले बताया था फोर स्पीकर का आपको इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम जो है मिल जाता है। मटेरियल सेक्शन वही अच्छा खासा इसके अंदर मिल जाता है। थ्री पेडल जो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, किसी प्रकार का कोई डेड पेडल जो आपको इसके अंदर नहीं मिलता। ये इसका हेडलाइट एडजस्टर है और यहाँ पर इस आपको कुछ डेमो बटन्स जो है वो दिए जाते हैं। आप चाहो तो इसमें कुछ लगवा सकते हो। अब सीट एडजस्टमेंट की अगर बात करें तो आप इसकी रिक्लाइन एंगल जो है यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, हाइट वगैरह का एडजस्टमेंट इसमें नहीं मिलता। और यहाँ से आप सीट को आगे और पीछे भी कर सकते हो। अब देखो आ, सीट के मटेरियल की बात करें तो देखो सटी सीट का जो मटेरियल है वो फैब्रिक ही है, फैब्रिक अपहोल्स्ट्री आपको इसके अंदर मिल जाती है। थाई सपोर्ट की अगर बात करें तो जो थाई सपोर्ट है ना वो ड्राइवर सीट का पीछे की सीट से भी ज़्यादा और बेहतर है। सीट ऐसी उठी हुई है जिसकी वजह से थाई सपोर्ट में आपको आ, जो है हेल्प मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर बैठकर। डोर को करते हैं बंद। देखो अब मैं आपको सबसे पहले थाई सपोर्ट जो है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो थाई सपोर्ट जो है मुझे तो किसी प्रकार की कोई कमी महसूस नहीं है, बाकी आप अपनी जो सीट है वो अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम इसके स्टीयरिंग व्हील की। देखो स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करें तो स्टीयरिंग व्हील जो है वो आपको three spoke sorry four four spoke जो स्टीयरिंग व्हील है वो आपको इसके अंदर मिल जाता है। यहाँ पर आपको इसके जो म्यूज़िक सिस्टम के जो कंट्रोल्स है वो आपको इस तरह मिल जाते हैं, म्यूट वगैरह, वॉल्यूम अप डाउन, टेलीफोनी के कंट्रोल आपको इस तरह मिल जाते हैं। और ये आपको इसके अंदर मारुति का सुजुकी का जो लोगो है वो इसके अंदर मिल जाता है। वाइपर वगैरह के जो कंट्रोल्स है वो आपको इस तरह मिल जाते हैं और हेडलाइट कंट्रोल आपको इस तरह मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको इसके ऐसी वेंट्स दिए गए हैं जिसका डिज़ाइन जो है मुझे डिसेंट इनफ लगा। fit and finish level की अगर बात करें तो fit and finish level जो है वो आप सभी को पता ही, मारुति जी का मारुति का जो fit and finish level जो है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो fit and finish level में आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है वो महसूस भी नहीं होगी, बल्कि आपको दिखाई भी नहीं देगी। अब बात करते हैं सन वाइज़र की, तो सन वाइज़र में आपको किसी प्रकार का कोई मिरर वगैरह नहीं मिलता, ना कोई लाइट मिलती है। ग्रिप हैंडल आपको इस तरह भी मिलता है। और अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको लाइट जो कि ऑब्वियसली मारुति की कार्स में हेलोजन के अंदर आती है, ये इसका जो I R B M है वो आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको इसका माइक जो है वो मिल जाता है। इस सनवाइज़र की बात करें तो यहाँ पर भी आपको किसी प्रकार का कोई टिकट होल्डर या मिरर या लाइट वगैरह नहीं दी जाती है। सेंटर कंसोल की बात करें अगर, सेंटर कंसोल में आपको सबसे पहले देखने मिलेंगे वैसी इवेंट जिनका डिज़ाइन मुझे अच्छा लगा। फिर जो है इसका म्यूज़िक सिस्टम जो कि पूरी तरीके से टच रिस्पॉन्स आपको दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर नीचे, तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये दोनों जो बटन है ये आपको विंडो जो पावर विंडो है उनके बटन दी जाती है। बीच में आपको हैजार्ड लैंप का स्विच जो है वो दिया जाता है। इसके नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी मिल जाती है। और अगर उसके भी नीचे बात करें तो यहाँ पर आपको ट्वेल्व वी पावर सॉकेट मिल जाता है, जिससे आप कोई भी एक्सेसरीज अपनी चार्ज वगैरह कर सकते हो। यहाँ पर आपको एक ऑक्स और एक यूएसबी का ए टाइप पोर्ट आपको मिल जाता है। यहाँ पर थोड़ा स्पेस और मिल जाता है। यहाँ पर टू वाटर होल्डर या कप होल्डर आप कह सकते हो वो मिल जाता है। ये आपको फाइव स्पीड का इसका मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है। और यहाँ पर थोड़ा स्पेस और मिल जाता है, जिसे और अच्छी तरीके से कहूँ तो यूटिलाइज जो है वो किया जा सकता था, लेकिन मारुति ने नहीं किया। ये इसका पार्किंग ब्रेक आपको यहाँ पर मिल जाता है। कार को कर लेते हैं ऑन। ये इसकी चाबी जो है यहाँ पर आप लगा सकते हो, यहाँ पर चाबी लगाते हैं, यहाँ पर लगाते हैं चाबी और कार को करते हैं ऑन। तो जैसे आप ऑन करोगे तो आपको सारी चीज़ें जो है वो आपको देखने को मिल जाती है इसके डिजिटल स्पीडोमीटर की। और इस तरफ जो है आपका म्यूजिक सिस्टम है वो ऑन हो जाता है। म्यूजिक सिस्टम की अगर बात करें सबसे पहले तो इसकी जो टच रिस्पॉन्स जो है वो मुझे अच्छा लगा। किसी भी प्रकार से आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप चाहें तो यहाँ से इसे ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं। नाइट में अगर आपको कोई किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो रही है। अब स्पीडोमीटर की अगर बात करें तो पूरी तरीके से आपको डिजिटल मिल जाता है। इसके अंदर किसी प्रकार को एनालॉग वगैरह चीज़ें नहीं मिलती हैं। इसके अंदर आपको बीच में यहाँ पर छोटी सी एमआईडी मिल जाती है, जो कि आपको फ्यूल कितना बचा है, कितने किलोमीटर आप चल चुके हो और ट्रिप वगैरह ये सब चीज़ें जो आपको इसके अंदर ये दिखाता रहता है। इसको यहाँ से चेंज आप यहाँ से कर सकते हो। ये देखिए इसकी जो किलोमीटर, ट्रिप वगैरह सब चीज़ें यहाँ पर आपको दिखा देगा। फ्यूल इकोनॉमी, माइलेज वगैरह सब चीज़ें आपको यहाँ पर दिखा देगा। और यहाँ पर आपको मिलता है इसका ग्लव बॉक्स, जो कि डिसेंट डिसेंट इनफ है, एक्चुअली ओके है। और ये कूल्ड आपको इसके अंदर मिलता है। अब गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट। ओके, गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए चाबी को घुमाओ और गाड़ी होगी स्टार्ट। एक्चुअली काफ़ी साइलेंट इंजन है। अगर देखो मैं इसके दोनों विंडो को अगर ऊपर कर दूँ ना, ठीक है, तो आपको नॉइज़ एक्चुअली आएगी नहीं, बिल्कुल नहीं आ रही है, मुझे भी नॉइज़ नहीं आ रही है। और काफ़ी साइलेंट इंजन इसके अंदर आपको मिल जाता है। ऐसे तो आप सभी को पता है कि जो मारुति की जो इंजन है वो काफ़ी साइलेंट आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। चलिए कार को करते हैं बंद और आपको इसका मैं दिखाता हूँ एक हज़ार सीसी का पेट्रोल इंजन। अब इंजन लीड को खोलने के लिए यहाँ पर इसका जो लीवर है वो दिया गया है। लीवर को खींचते हैं, इंजन लीड जो है वो हो जाती है ओपन। और इंजन को मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो ये है इसका एक हज़ार सीसी का पेट्रोल इंजन, जो जिसका जो लेआउट है काफ़ी नीट एंड क्लीन है और काफ़ी स्पेस भी आपको इसके अंदर मिल जाता है, जिससे आपको अगर आ, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है इंजन में अगर आ भी जाती है बाई चांस, तो आप उसे अच्छी तरीके से रिपेयर जो है आप करवा सकते हो। वॉइस फ्यूल का जो आप यहाँ पे डाल सकते हो। बाकी जो आप इंजन का जो लेआउट है आप वो आप देख ही सकते हो कितना अच्छी तरीके से दिया जाता है। यहाँ पर ये जो ये जो बूट जो लीड है ये आपको वेल्ड कवर नहीं दिया जाता। एक्चुअली ये जो सेगमेंट की जो कार है उसमें आपको कवर दिया भी नहीं जाता। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में। मारुति की ये जो आप कार देख रहे हो सामने, Maruti Suzuki Alto K ten V X I plus variant जो है आपको कैसी लगी, इसका रेड कलर आपको कैसा लगा, आ, बाकी सब चीज़ें आपको या फिर आपके कोई भी सवाल जो आपके मन में हो तो वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। गाड़ी आपको कैसी लगी वो आपको मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। मैं ऐसी ही वीडियो और आपको लाता रहता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद।